तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Yaari में। मनोज और शुभेंदु जुड़ गए हैं, बात करेंगे पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड की। और जिस तरह से कह सकते हैं ना पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को हराया था, खैर वो थोड़ा गिर गिर के हराए थे उन्होंने पिछला मैच जब दोनों की टक्कर हुई थी, लेकिन आज न्यूजीलैंड ने बोला भाई हम ऐसे नहीं हराएंगे, हम आपको बुरी तरह हराएंगे। अगर आपसे छक्के नहीं मारने आते ग्राउंड में कोई बात नहीं, हम मारेंगे छक्के और आपको छक्के मार मार के हराएंगे।
I think Finn Allen ने छह छक्के मारे, उधर से एक भी छक्का नहीं लगा। और जो थोड़ा सा मतलब ये भी लगा कि पाकिस्तान ने पहले स्पिनर से नहीं लगाए, जो भी चीजें बाद में स्पिनर्स आए तो उनको भी मारी पड़ी। खैर ये भी एक अलग मैटर हो जाता है, लेकिन पूरे तरीके से कहेंगे कि वन साइडेड मारा है शुभेंदु भाई, जिस तरीके से आप थोड़ा सा उम्मीद कर रहे थे कि क्या पता कुछ होगा, मतलब जैसे मैंने बोला था और एक वक्त पर लगा था जीरो
नहीं वही ना कि वो स्लो पिच वाली आपने इतनी इतनी कहानी बता दी।
नहीं, देखो अब बॉल स्पिनर से करवाओ भी तो आप। और दूसरा ये भी है कि देखो Finn एलन ने भी जो आज ये हो गया कि मार्टिन गप्टिल से ऊपर उनको क्यों खिलाया जा रहा है, तो आज उन्होंने थोड़ा सा उसकी झलकी दी है। इंपॉर्टेंट उनके लिए यही होगा कि भाई इसको कन्वर्ट करते हुए Finn एलन को अगर वो मार्टिन गप्टिल से पहले खिला रहे हैं गैरी स्टेड वहां पर, तो उनकी वजह ये नहीं कि आप ये हमें यहाँ पर ऐसा कर सकते हो, आपको चाहिए ये चीज सेम वर्ल्ड कप में भी, और उनके कॉन्फिडेंस के लिए अच्छा है क्योंकि उनकी अभी तक की पारियां उस तरीके से नहीं आई थी। आज जब उन्होंने वो छक्के लगाने शुरू कर तो लंबे लंबे, आप देखो ये ग्राउंड छोटे, मतलब ये वाला ग्राउंड पर्टिकुलरली छोटा नहीं है, बट कहां दे दे के मार रहे थे वो।
वही शायद आप देखिए पहले ओवर में जिस तरीके से उन्होंने शॉट खेला, वही ना कि आप इससे पहले भी जब हम लोग जुड़े थे आप यही कह रहे थे कि आज पिच स्लो है, यहाँ वो रन करके दिखाएं।
हम्म हाँ,
उन्होंने इस तरीके से खेला कि लगा ही नहीं कि पिच का कुछ रोल है या कुछ कुछ वो लगा ही नहीं जो पाकिस्तान बल्लेबाजी कर रही थी, तब ये लग रहा था कि पिच दिक्कत है।
पिच उन्होंने आउट ऑफ द इक्वेशन कर दी। और उनके स्पिनर्स ने देखो बॉल भी बेहतर डाला और थोड़ा सा उन्होंने ये भी किया कि प्रेशर शुरुआत से बना ही रहा। इसीलिए देखो कभी-कभी जरूरी होता है कि जब आपके ओपनर्स होते हैं वो इस तरीके से अटैक कोई करे तो आप फिर मजबूर कर देते हो ओपोनेंट को सोचने पर कि हम करें तो करें क्या। उन्होंने सीमर से स्टार्ट किया, शायद जैसे वो कमेंटेटर्स भी डिस्कस कर रहे थे, मे बी वजह ये रही होगी कि नवाज को इसलिए नहीं लाते, डेवन कॉनवे एक लेफ्ट हैंडर हैं, फिर ऐसे तो फिर ना कोई ऑफ स्पिनर आ पाता अगर रहता उनके पास, इफ्तिकार कोई बाद में लेकर आए, बट वो चांस लेना पड़ता है आपका इस विकेट पर विकेटें निकालने का बेस्ट ऑप्शन थे स्पिनर्स ही कि थोड़ा सा अगर वो करते, और नवाज तो ये काम करते रह-, रहते, उनका पावर प्ले में रोल है एक। बट Finn एलन ने धीरज भाई जिस तरीके से हम बात भी कर रहे हैं, मार्टिन गप्टिल बाहर भी अगर बैठे हुए हैं तो उनकी अब परफॉर्मेंस आ गई तो न्यूजीलैंड के लिए बड़ा प्लस है।
भाई
केन विलियमसन को कुछ करने का मौका ही नहीं दिया आज उन्होंने।
नहीं, ऑब्वियसली बात है। और मार्टिन गप्टिल को भी जो अब, अब मतलब थोड़ा ये हकीकत भी हो कि थोड़ा उनको मिनो बैशर कहते हैं कि आजकल जो छोटी टीमें हैं उनको वो मारने पे ज्यादा बिलीव, वो बड़े में नहीं।
हम्म
और अगर ये जो आज Finn Allen ने पारी खेली तो I think उनका ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीसरा बड़ा स्कोर आप कह सकते हो, क्योंकि इसके पहले जब उन्होंने करियर अपना स्टार्ट किया था तो अगेंस्ट बांग्लादेश रन बनाए थे, फिर जो स्कॉटलैंड के अगेंस्ट खेले थे वहां पे सेंचुरी आई थी उनकी। बट उनसे भी ये था ना कि अब आप घर पे सीरीज आप आखिरी हो रही है, आपकी चीजें चल रही, वर्ल्ड कप से पहले प्रिपरेशन चली, यहाँ क्या करते हो? और आपकी सबसे बड़ी बात है कि भाई मार्टिन गप्टिल को अगर बाहर बैठा रहा है, वैसे मार्टिन गप्टिल जिस हिसाब से उनका चल रहा है वो बाहर बैठना बनता भी है उनका, पर अगर
बनता भी बट ऐसा होता है ना कि देखो जैसे ये वही कॉल्स हैं जो लेने में शायद इंडियन टीम डरती है थोड़ा। इनफैक्ट मतलब सब कॉन्टिनेंट की सारी टीमें, ऑस्ट्रेलिया भी देखो ना, स्टीव स्मिथ पर कितना उनको, वो तो अब पोजीशन ऐसी हो गई, सपोज स्टीव स्मिथ के सामने कोई कंटेंडर होता है नंबर तीन का या फिर ऊपर खिलाने का, आज जैसे माइकल क्लार्क का ऑस्ट्रेलियन मीडिया से बातचीत करते उन्होंने ये कहा है कि स्टीव स्मिथ उनके लाइनअप में वो कह रहे हैं कि होने चाहिए थे और वो नंबर तीन वगैरह पर हो या चार पर हो, तो अगर आप कभी फंसोगे तो काम आ जाएंगे। थोड़ा सा उन्होंने नाराजगी जताई कि यार कि कैमरन ग्रीन अगर वर्ल्ड कप में नहीं खिला रहे हो तो उनको क्यों ओपन करवा रहे हो, फिंच होने चाहिए थे, स्टीव स्मिथ की अभी भी वैल्यू है। तो बाकी हर एक टीम सोचेगी, लेकिन हमने न्यूजीलैंड के साथ एक देखा भाई प्रोफेशनलिज्म, रॉस टेलर कोई हल्के बल्लेबाज नहीं थे टी ट्वेंटी के, वो ये जरूर रहा कि जी आउट ऑफ साइट हो गया, आईपीएल वगैरह नहीं खेलते थे, बट परफॉर्मेंस जहां उनको लगा कि डिप हो रही है उन्होंने बोला कि यार thank you very much.
नहीं तो इसमें Australia भी देखिए, अगर वो कैमरन ग्रीन को खिला रहा तो कुछ माइंड में तो जरूर होंगे वो कि शायद वो अच्छा कर रहे हैं।
हाँ
अभी उनकी टीम में देखिए स्मिथ का रोल तो हो सकता है बाकी खिलाड़ी भी कर सकते हैं वो रोल, उनके पास जो लाइनअप है तो शायद वो रिस्क ले रहे हैं ये चीज।
हाँ बट रिस्क ये नहीं कि कैमरन ग्रीन अभी स्क्वाड में नहीं है, स्क्वाड में अंदर आने का उनका एक ही रास्ता था कि मार्कस स्टोइनिस की इंजरी, अब स्टोइनिस भी आकर जो वापस आए, बॉल भी किया है, बैट भी किया, तो उनके वो अगर वो ऐसा है कोई ड्रामेटिक हो जाए, फिंच बोले कि नहीं जी अब मैं टी ट्वेंटी से भी रिटायरमेंट ले लेता हूँ, तो, तो ही कोई चांस लग रहा है, बाकी लाइनअप में जगह नहीं है, स्टीव स्मिथ को ही वो ड्रॉप कर दें, बाकी आपके पास रोल वाइज जगह नहीं है वहां पर। लेकिन ये अब इनको भी है कि फिन एलन को जो उनकी एबिलिटी है यार, उनका जिस तरीके से उन्होंने स्टार्ट करी थी जब बड़ी चर्चा हुई थी न्यूजीलैंड में, ब्लास्ट क्या कहते हैं न्यूजीलैंड वाली को यार,
ब्लास्ट
नहीं smash, super
ब्लास्ट नहीं, super smash, super smash,
blast smash
smash,
super smash में जब उन्होंने उस सीजन रन करे, जबरदस्त स्ट्राइक रेट और सिक्स हिटिंग एबिलिटी और ये वो तमाम चीजें, उसके बाद धीरे धीरे आईपीएल वगैरह भी आया, ये सब हुआ उनका,
सबसे अच्छी बात पता है क्या मनोज, इनके साथ एक चीज जो आप देखो, मतलब जो अच्छी लगती है देख के मेरे को लगती है, जब मैं देखता हूँ कि यार कई बार वो जल्दी भी आउट हो जाते हैं, बट एक जो उनका इंटेंट फैक्टर है
हम्म वो वही आज गवाही देता ना, वो आज आराम से खेल सकते थे आखिरी में।
वो देखो कई बार वो, हाँ वही है कि आप आउट होने की, आउट भी हो जाओगे ऐसे नहीं खेलते हो। और आप देखना जो पिछले मैचेस भी जहां जहां पे हुए हैं, जहां पे केन विलियमसन और कॉनवे की जो पार्टनरशिप भी हुई है बड़ी स्लो लगती थी, पर स्टार्टिंग में ये आते रहे, इनका ये होता रहा कि पांच बॉल पे दस रन बारह रन, मतलब एटलीस्ट इनमें जो एक, एक चीज है कि इंटेंट वाली जो चीज है जो गप्टिल में भी मिसिंग मिसिंग है।
हम्म ये भी मतलब हाँ
मतलब वो है ना कि जो आप अभी कुछ कुछ बाकी टीमों में देखते हैं कि एक खिलाड़ी ऐसे ऐसे हैं।
यार देखो ऐसा हो गया कि फिन एलन अगर Finn Allen अगर अपनी रिदम पकड़ लेंगे तो फिर दूसरी टीमों को भी लगेगा कि भाई इसको आउट कर दो, वरना ही फिर मारेगा बाहर दे दे के मारेगा, वो वाली चीज है इनके साथ। बट वो यही है कि जब चैलेंज जब धीरे धीरे बढ़ेगा, क्योंकि न्यूजीलैंड में जब उन्होंने करा भी था, जैसे हम बात करेंगे सुपर स्मैश में हुआ, तब ये हुआ कि सबसे पहले डिस्कशन ही होती है कि यहाँ तो ग्राउंड बड़े छोटे हैं।
पर यार पता है न्यूजीलैंड की एक चीज़ अच्छी है जो I think आप ही जिसकी जिक्र कर रहे हैं, मुझे याद है कि आ, अभी कौन है वो आरसीबी के हेड, या नाम भूल जाता हूँ उनका थोड़ा सा मैं, जो संभालते हैं,
हम्म वो उनके यार
चलो चलो आप समझ गए होगे जिनकी हम बात करें, जो न्यूजीलैंड से ही है, मुझे Mike Hesson, Mike Hesson की बात कर रहा था मैं।
Mike Hesson.
माइक हेसन में ये चीज़ रही कि जब रॉस टेलर को उनको कप्तानी से हटाना था और फिर ब्रेंडन मैकलम को लाना था, उस टाइम भी वो बड़ा कॉल था जो 2015 वर्ल्ड कप के पहले जो चीज़ें चल रही थी।
हम्म
बट ये एक उनमें प्रोफेशनलिज्म है कि वो देखते हैं टीम फर्स्ट जो प्रायोरिटी होती है।
या टीम फ़र्स्ट जिसे कहते हैं ना कि वो एक चीज़ वो रखते हैं कि मतलब कि टीम का हित सबसे पहले चीज़ है। रॉस टेलर को जब बाहर भी कर देना उस तरीके से टी ट्वेंटी सेटअप से। अब मार्टिन गप्टिल को भले देखो, मार्टिन गप्टिल को इज़्ज़त पूरी दी है। जो न्यूजीलैंड की उस दिन टीम भी आई थी वर्ल्ड कप की, उसका उनका प्रेस रिलीज़ का हेडर वगैरह सब कुछ ये था कि Guptill set for the historic अपना वर्ल्ड कप आउटिंग, ये वो तमाम चीज़ें। उस दिन भी जब उनको पूछा गया तब भी उन्होंने गप्टिल को डिफेंड किया, लेकिन साफ़ तौर पर यह भी बात करी थी कि ये ट्राई सीरीज में हम ऑप्शन देखेंगे। और कम्युनिकेशन क्लियर, ये नहीं है कि जी हमने अभी ना गप्टिल को रेस्ट दे रखा है, हमें उनको देखना नहीं है और Finn Allen को थोड़ा गेम टाइम मिलेगा। उन्होंने सीधे बोला कि things can change for Martin Guptill, यानी कि अभी आपने साफ़ कर दिया कि मार्टिन गप्टिल स्टार्ट नहीं करेंगे। और गप्टिल अगर देखो न्यूजीलैंड के लिहाज से हम छोड़ भी दें, मानकर ये भी चलते हैं कि हाल ही समय हालिया समय में उनका फॉर्म भी खराब रहा है, ज़्यादातर हमने देखा कि छोटी टीम्स को ज़्यादा उन्होंने मारा है, बट फिर भी आपके टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में टॉप रन गेटर्स में तीन में वही है मेरे ख्याल से, रोहित, गप्टिल और विराट, ये तीन ही स्वैप होते रहते हैं ऊपर नीचे।
और ये भी है कि मतलब दूसरी टीमें डरती हैं, मतलब पर नहीं, वो चीज़ें तो अभी हैं, जैसे कि एरोन फिंच से देखते हैं कि भाई उनसे भी दूसरी टीमें डरती हैं, रन भले उनके नहीं आते, पर लेकिन जब कोई अच्छा कर रहा तो वो टीमें
यार अब वो टाइम मतलब नहीं, बट गप
तो ये हाँ कि
उनको मौका दे रहे हैं।
गप्टिल ने ना बहुत ज़्यादा बैक सीट पकड़ ली है। गप्टिल का मतलब ये हो चुका है मतलब पता नहीं उनका जो भी है मतलब गप्टिल ऑब्वियसली बात है न्यूजीलैंड में तो आज भी मतलब उनसे वो होता।
भाई गप्टिल मतलब ये भी है कि फुल फ्लो में अगर मार्टिन गप्टिल हो मतलब तो वो भी खतरनाक चीज है।
बट मनोज बड़ा सवाल ये भी है ना कि गप्टिल चलो मैं बोलता हूँ इंडिया है कहीं है आप बोलते हो कि यार इतने रन नहीं है पर न्यूजीलैंड में तो उनको हमेशा बैक किया जाता है। जब आप न्यूजीलैंड में लोकल खेल रहे हो।
हाँ हाँ न्यूजीलैंड की कंडीशंस, और मैं वही कह रहा हूँ कि बाकी कोई टीम नहीं लेगी ऐसी कॉल जो न्यूजीलैंड ने ली है।
नहीं, आप देखिए इंटेंट, जो आप इंटेंट की बात कर रहे हैं, बाकी टीमें इंटेंट इंटेंट अब कर रहे हैं, जब गप्टिल जब से खेल रहे हैं उनका इंटेंट हमेशा वही रहता है, शुरुआत से मार के खेलने वाला,
हाँ तो वो चीज रही है। अभी भी देखो, अभी भी हो सकता है कि मतलब एक इस डिसीज़न पर कुछ मतलब बाद में कहीं अगर स्लॉट बनता है, क्योंकि कॉनवे तो नहीं हटने वाले, कॉनवे कीपर भी हैं और ओपनर भी हैं और कंसिस्टेंसी कंसिस्टेंसी देंगे वो।
वो अच्छा कर भी रहे हैं वो।
हालाँकि वो इनका ये जो थोड़ा सा रन बॉल आज तो जरूरत भी नहीं थी, बट ये थोड़ा इससे बेहतर ही खिलाड़ी हैं जो आपको अभी इस सीरीज में थ्रू आउट दिखे उससे काफी बेहतर वो बल्लेबाजी भी करेंगे। बट केन विलियमसन को आज जो हम यही चीज जो कह रहे थे कि अगर मैं कहता कि बहुत ज्यादा खराब अगर होना चाहिए न्यूजीलैंड का गेम तो दो विकेट उनकी गिरनी चाहिए, उनकी कोशिश होनी चाहिए कि जीरो पर ही खत्म कर दिया जाए, जो ऑलमोस्ट कर दिया था वो तो Finn Allen का वो सेल्फलेसनेस है और छक्के मारने थे उनको, वो उस चक्कर में आउट हो गए, बट एक ही विकेट गिरी, केन विलियमसन को ज्यादा समय नहीं मिला अभी। तो अब बच जाते हैं न्यूजीलैंड के दो मैच इस ट्राई सीरीज में, तो केन विलियमसन को भी रन चाहिए, उसके बाद वार्म अप्स वगैरह होंगे, तो केन विलियमसन के लिहाज से भी इंपॉर्टेंट आता है। और धीरज भाई कहीं फिर अगर ये मामला फंसा है साहब और विलियमसन के सपोज मान ले रन ही नहीं आ रहे उसी तरीके से, तो ये न्यूजीलैंड की जिस तरीके से सेटअप ऑपरेट करता है, पता चले कि वहाँ पर भी फिर डिस्कशंस होने स्टार्ट हो जाएँगे कि भाई क्या करना है।
नहीं ये वर्ल्ड कप तो आपका मतलब ये देख लो कि I think एक ही जो गप्टिल को लेकर क्योंकि यार डैरल मिचेल का जाना कई बार एक्सपीरियंस मैटर करता है और इन वर्ल्ड कप्स और सबसे बड़ी बात है जो कंडीशंस है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड सबको पता आसपास के बगल पड़ोसी भाई है तो कंडीशंस बड़ी सिमिलर सी भी होती है।
हाँ।
बट वो ये ना कि एक्सपीरियंस वाइज और यार केन विलियमसन मनो देखो कहीं ना कहीं ये बातें होती हैं पर जो हम ऑइन मॉर्गन से रिलेटेड बात करते हैं कि यार ज़रूरी नहीं है उस खिलाड़ी का बल्ला चल रहा हो कई बार हमको लगता है कि बैट से भी उनको उतना ही आना चाहिए पर कई बार कप्तानी वो रोल प्ले करती है। जैसे अभी पिछला मैच हमने बवूमा वाला देखा।
हम्म।
बवूमा होते तो शायद कप्तानी का मतलब हाइंडसाइट पे बात करने की जरूरत नहीं है।
नहीं, पर रन तो बनाने पड़ेंगे ना, ठीक है कप्तानी उनकी बहुत अच्छी है, पर आपके लिए ऐसा लग रहा है कि
नहीं, बट केन विलियमसन फिलहाल मैं मतलब हो सकता है आप लोगों पर मैं उनको इतना बड़ा वो चीज नहीं रखता कंसर्न अभी, क्योंकि मुझे पता है कि जब मैं शायद कंसर्न उनको तब रखूंगा जब ये पूरा टूर्नामेंट उनका खराब जाता है अगर, क्योंकि
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ कि हो सकता है अच्छा कर जाएं, पर अभी जिस जिस तरीके का उनका फॉर्म है टी ट्वेंटी के लिहाज से, उस पर तो चिंता वाली बात तो है ही। न्यूजीलैंड के लिहाज से देखिए, आज भी देखिए, आज भी देखिए कंफर्ट नहीं लग रहे थे वो जितने बॉल खेली।
बिल्कुल। न्यूजीलैंड के देखो, न्यूजीलैंड को अच्छा करना है, हाँ न्यूजीलैंड को अगर अच्छा करना है तो केन वो वही है कि ठीक है कप्तानी और ये सब चीज़ है, बट जिस मैच में आपको पता चलेगा कि आप आठ दस रन से कम रह गए और आप बाहर हो गए वर्ल्ड कप से, उसमें फिर यही इन पर घूम फिर के डिस्कशन आ सकती है। क्योंकि एक बात होती है कि प्लेयर, जैसे हम कह रहे हैं कि भाई कॉन्फिडेंस नहीं दे रहे वो, भाई अगर विराट कोहली को लेकर डिस्कशन स्टार्ट हो सकती है, आप कप्तान हो वो अलग चीज़ है। न्यूजीलैंड हम सोचते हैं कि न्यूजीलैंड में एक नजरिया ऐसा रहता है कि बड़े सॉफ्ट स्पोकन लोग और कोई न्यूजीलैंड मीडिया नहीं पूछता, बट उस दिन उनसे कप्तानी के लेकर भी पूछ लिया गया, मतलब कि सीधे ये नहीं बोला कि यार टी ट्वेंटी में, बट बोला कि आपको लगता है कि अब केन विलियमसन तीनों फॉर्मेट के कप्तान होने चाहिए। ऑब्वियसली परफॉर्मेंस एक फैक्टर है, उनकी अवेलेबिलिटी जो रही है वो एक फैक्टर है, बट अब वो ये कि एक बड़ा प्लेयर, पिछली बार ऐसी डिस्कशन डेविड वार्नर के लोग आईपीएल फॉर्म जज करके ही कर रहे थे ना, क्योंकि वार्नर आईपीएल में बाहर थे, उन्होंने दिया।
पर उन्होंने जवाब दिया जिस तरीके से खेला।
केन विलियमसन को भी है कि केन विलियमसन ऐसा नहीं है कि टी ट्वेंटी खेली नहीं जाती और उनको खेलना ही नहीं आता, उनके पास शॉट्स नहीं है, बट थोड़ा सा ये है ना कि भाई अब उनको जिम्मेदारी लेनी है, कप्तान आप हो, इस टीम के सीनियर मोस्ट बैटर आप हो, मार्टिन गप्टिल नहीं है तो आप ही हो गए आपके मेन स्टे एक बैटिंग के, परफॉर्म ये सारे लड़के कर देंगे आपके इर्द गिर्द। देखो फिन एलन नए हैं, कॉनवे भी आप देखो वो तजुर्बा उनका ज्यादा है बट वो वैसे नए हैं, आपके बाद में जो ग्लेन फिलिप्स आएंगे वो नए हैं अभी, डैरिल मिचेल का अभी शुरुआती मैचेस में क्या अवेलेबिलिटी रहेगी नहीं रहेगी उस पर सवाल है, वो भी हम कंपेरेटिवली देखें तो टी ट्वेंटी में अभी जिस तरीके से सिस्टम में इंट्रोड्यूस हुए थे, फिर नीशम वगैरह, ब्रेसवेल, ये तमाम जो नाम है, तो आपको यहाँ पर एक भरोसा देना है।
वो भी है।
जैसे हमने कहा कि अगर ये 130 के स्ट्राइक रेट से भी बैट कर जाए इनके साथ तो काम हो जाएगा।
पर यही है ना मनोज खासियत, आई थिंक विलियमसन की खासियत ये है कि विलियमसन अगर खड़े हैं तो भरोसा, क्योंकि डेवन कॉनवे का पिछला वर्ल्ड कप डेब्यू ही काइंड ऑफ था।
हाँ हम्म
डैरल मिचेल का वहां पे जिसने भी कॉल लिया, मतलब हर किसी ने उस चीज की ज्यादा सराहना नहीं की थी कि यार डैरल मिचेल तो नीचे खेलते सारी चीजें हैं, बट वो कॉल लेना भी बोल्ड कॉल था और वहां उन्होंने खेला भी उस तरह से था।
हम्म
तो I think कई बार एक कप्तान का, अब ठीक है हर किसी का, मतलब मेरे को शायद नहीं लगता इतना कंसर्न उनका है, बट
नहीं देखिए वही है ना कि हो मैं कह रहा हूँ अच्छा कर जाए, बहुत अच्छा, मतलब उनसे तो उम्मीदें ही हैं, कप्तानी अच्छी कर रहे हैं, पर आईपीएल में भी शुरुआत में ही बात हो रही थी कि चलिए ठीक है कप्तानी अच्छा कर रहे हैं, लेकिन बाद में लगने लग गया ना कि यार ये रन नहीं आ रहे इनके।
पर वो है ना यार आईपीएल में उनकी इंजरी सब सबको पता है कि यार देखो अब थोड़ा कहना वो चीज अलग है, कई बार आप इंजरी नहीं, I think मुझे याद है टेस्ट क्रिकेट में भी उनका एक था, अभी चल रहा था जो I think आज से दो तीन साल पहले था, जब 200 उन्होंने शायद घर पे मारा था, तब भी वो
नहीं उसके बाद से उन्होंने वापसी की, बाकी के फॉर्मेट में भी रन नहीं आए उनके, मतलब आप देखिए
वो घर पर तो देखो, घर पर तो जबरदस्त रहे वो, और टेस्ट में मतलब घर पर तो उनको ऐसे रहे कि आकर टेस्ट में घर पर उनके लिए होता है कि नींद से उठकर आओ और सौ मार दो।
इंजरी से लौट रहे थे घर से। I think उस टाइम भी कुछ इंजरी से आए थे, उसके बाद वो उन्होंने मार दिया था।
एल्बो वगैरह की उनकी दिक्कत थ्रू आउट रहे, बट उनकी देखो साफ सीधी बात है भाई, जब बैटिंग वो वाली नजर नहीं आएगी, आप एक होता है ना कि जी अच्छा खेल रहे हैं, रन नहीं आ रहे हैं, चलो कोई बात नहीं अब आ जाएंगे तब आ जाएंगे, बट केन विलियमसन वो केन विलियमसन वाली चीज नजर अभी नहीं आ रही है।
अगर न्यूजीलैंड के लिए आएगी चीज़ तो बेहतर है फिन एलन अगर टॉप पर ऐसा ही खेल जाए, क्योंकि उनकी टीम देखो, उनकी टीम ऐसा नहीं है कि इंडिविजुअल ब्रिलियंस एकदम से ही निकाल देगी, उनकी टीम हमेशा कलेक्टिव एफर्ट से ही निकलती है।
बट
जो भी आप देखोगे उनके जो बड़े मैच निकले हैं तो उसमें आपको कलेक्टिव दो तीन बंदे देखेंगे, चाहे वो बैटिंग में हो गए चाहे वो बॉलिंग में हो गए, तो वहां पर एक बहुत बड़ा ब्रिज है केन विलियमसन, जो एक पूरे इस बैटिंग लाइनअप को जो संभाल कर भी रखेंगे और जो एक रोल प्ले करना हुआ, कभी पर फंसना वाला हुआ, कहीं पर अच्छी स्टार्ट हुई।
बट मनोज एक बात मुझे आप बताओ, जैसे हम बात करते हैं सूर्य कुमार यादव, जिस तरह से वो खेलते हैं वो आपको एक अलग ही नजर आते हैं, और क्योंकि उन पे मतलब कह सकते हैं ना कोई सेल्फलेस और फ्रीली ज्यादा वो नहीं है, आप आराम से खेलते तो अलग।
जी। हम्म। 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 हम्म।
अब उनको मैच करने के लिए फिलहाल टीम इंडिया में आपको लगता है कि यार कोई दूर दूर तक अभी नहीं है फिलहाल की सिचुएशन।
हम्म।
ऐसे ही फिन एलन जब खेल रहे होते, फॉर एग्जांपल एक बात करूं जैसे केन विलियमसन या, तो अब उनसे वो अपेक्षा रखना कि केन विलियमसन Finn Allen के लिए खेल ले या उस
नहीं, मैं तो कह रहा हूँ
नहीं नहीं,
तरह खेले, और
केन विलियमसन केन
केन
सबसे बड़ी बात है
विलियमसन की तरह खेल लें, अभी तो अपने ऐसा ही नहीं खेल पा रहे
विलियमसन अपने जैसे खेले ना वो।
नहीं, लेकिन अभी तो यार ये आप देखो
हैं
नहीं नहीं, आप देखिए अभी
ये ट्रैक्स नहीं नहीं ये ट्रैक्स
यार, दो साल हो गए ये ट्रैक नहीं, दो साल हो गए केन विलियमसन को, इतना नहीं है कि वो
अभी देखिए दूसरे फॉर्मेट में भी उनके रन नहीं है उस तरीके के, मतलब ये इसलिए बात हो रही है उन पर।
ये वही चीज भाई देखो उनको बेहतर आना पड़ेगा और ये न्यूजीलैंड की भलाई के लिए ही है, और वो एज अ कैप्टन खुद भी सोचते होंगे। और अदरवाइज यार न्यूजीलैंड मीडिया क्यों पूछ रहा है कि केन विलियमसन सही है तीनों फॉर्मेट में कप्तान, अभी कुछ तो रीजंस होंगे वहां पर जब बात हो रही है।
और बाकी अगर ऑप्शन भी देखें तो अभी भी उम्मीद यही रहेगी कि वर्ल्ड कप में वो अच्छा कर जाएंगे, उनके जो लाइनअप है।
हाँ, बट ये देखो बड़े प्लेयर के साथ उस सिर्फ भरोसे पर रहना वो भी एक वो रहता है, क्योंकि एक पारी भी आ जाएगी ना यार अभी तो थोड़ा सा उनको भी कॉन्फिडेंस की जरूरत है, रन्स उनको भी चाहिए जितना वो न्यूजीलैंड वगैरह को चाहिए। केन विलियमसन खुद एडमिट करें ना करें, बट कहीं ना कहीं वो रन्स उनको भी चाहिए होंगे किसी भी टीम का। यार देखो अब विराट खेले थे आरसीबी से, तो तब तक ये होना कि यार बढ़िया चीज है, बिना विराट के रन्स के आरसीबी अंदर पहुंच गई है, प्लेऑफ्स में आ जाएंगे। एक आई थी उनकी गुजरात वाली पारी, बट फिर वो तब भी नहीं आए, उसके बाद भी हमने देखा प्लेऑफ्स में नहीं आए। सिमिलरली अगर हम इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलेंगे कि नहीं रोहित शर्मा करेंगे या फिर विराट कोहली करेंगे, बट एटलीस्ट विराट के रन्स आए, रोहित शर्मा ने फिर भी पारियां खेली हुई हैं, जहां पर नजर आया कि यार जब बल्लेबाजी कर रहे हैं तो रोहित शर्मा की बल्लेबाजी में दिक्कत नहीं है, शायद तरीका थोड़ा सा एक वो है। तो केन विलियमसन के शायद जो मेथड रहता है उनकी बैटिंग का वो बड़ा एफर्टलेस आते हैं। जब तक आप देखोगे टी ट्वेंटी में भी वो अपनी स्टार्ट अच्छी रखते हैं, बहुत ज़्यादा डॉट बॉल्स कंज्यूम नहीं करते, तो वो एक चीज़ है। लेकिन थोड़ा सा अगर पाकिस्तान की बात करें तो धीरज भाई ये किस तरीके से आप देखते हैं कि आज तो बहुत ही बड़ा उनका ऑफ डे, ऐसा ऑफ डे रहा कि ना बैटिंग ने कुछ किया ना बॉलिंग ने कुछ किया, फील्डिंग में चांस ही नहीं गया कि कैच वैच का कुछ मौका बनता।
नहीं, मतलब मेरे को सबसे ज़्यादा सरप्राइज तो जो, चूंकि मैंने मुकाबला ही देखना तब शुरू किया आई थिंक जब वो चार विकेट उनके गिर चुके थे, उसके पहले तो मैंने देखा ही नहीं था।
हम्म हम्म
बट मुझे सबसे ज़्यादा सरप्राइज तब लगा जब लास्ट ओवर साउथी ने डाला, क्योंकि आप उससे पहले वाले ओवर में आपने 10-11 रन मार दिए, आपके दोनों फिनिशर खड़े हैं और दोनों फिनिशर एक साथ चले आना, क्योंकि देखो पूरी इनिंग्स में छक्के नहीं आ रहे थे उनके साइड से, और सामने से दोनों वो खिलाड़ी खड़े हैं, एक तरफ इफ्तिकर है और दूसरी तरफ आसिफ अली है, जो लास्ट ओवर में बीस रन भी बनाते हो तो गेम थोड़ा सा कहीं ना कहीं आप अपने पाले में डालते और आपको जाना चाहिए था।
हम्म हम्म
बट लास्ट ओवर आके साउथी ने एकदम ऐसा बैक टू बैक, वो तो हैट्रिक में आ गए थे वहां पे।
हम्म
तो आई थिंक बहुत सारी चीजें उनके अगेंस्ट जा रही है, लेकिन वो जिस तरह से खेल रहे हैं। और दूसरी बात ये बाबर rizwan बाबर rizwan. यार देखो 200 की चेस होगी, ट्रैक अच्छा होगा तो हर बार आप बाबर rizwan पे नहीं, आपने जो साउथ अफ्रीका के साथ चेस किया वहाँ बाबर खड़े थे, आपने जो अभी घर में चेस किया वहाँ 200 वाला उसमें बाबर rizwan खड़े थे। तो कई बार आपको इससे निकलना पड़ेगा, जो आप पिछले वर्ल्ड कप में फंसे हो कि आसिफ अली नीचे से आके कर देते थे, कर देते थे, करते थे और फिर फंस जाते थे। बट ये है कि इनको भी,
और थोड़ा सा ये भी रहता है ना, जैसे हम आज भी बात करेंगे, ठीक है क्योंकि यूज्ड विकेट था, स्पिनर्स ने अच्छा भी डाला है, बट अगर आपको पता है कि भाई यहाँ पर पावर प्ले में ही लूटना है पहले, तो इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी ये चीज होनी चाहिए, सिर्फ ये नहीं कि विकेट रोक कर रखेंगे और चालीस बयालीस रन बनाने, तो ये इनको इस मेथड पर भी देखना पड़ेगा।
नहीं तो यूज्ड विकेट था तो दूसरी टीम ने भी तो ही बल्लेबाजी की है,
देखो
और जबकि पता है न्यूजीलैंड इनको,
Finn Allen ने भी वही खेला।
पावर प्ले में मार दिया ना उन्होंने, उन्होंने पावर प्ले में मार दिया और फिर चीजें आसान भी हो गई, आपको रन ही 130 बनाने, बट अगर आप पावर प्ले में वो दबाव ही नहीं डाल, ईजी कहाँ पर रहता है स्कोर करना, पावर प्ले में होता है ना कि फील्ड रिस्ट्रिक्शन है।
नहीं नहीं पावर प्ले में पावर प्ले में है, लेकिन जब पाकिस्तान बैक करता है कि भाई उनका जो मिडिल ऑर्डर है वो सारे मतलब वो पावर हिटर जैसे ही है, मतलब जो बातें आती हैं कि
हम्म आज तो सब आगे पकड़े गए ना, बाउंड्री से आगे आगे
इफ्तिखार हो गए, आसिफ अली, सारे लोग तो बल्लेबाजी किए और सब बीस बीस बॉल खेल के गए, रन नहीं लगाए ना उन लोगों ने भी।
और जबकि उनको एक ओवर I think बीच में जो मैं देख रहा था कि जो आ, क्या नाम ग्लेन फिलिप्स को दिया गया, क्योंकि वहां पे ओवर्स बाकी के भी थे वहां पे, जैसे अब देखोगे उनको वहां पे दिया गया, तो मुझे लगा यार अब क्योंकि आसिफ अली के सामने जस्ट वो आए थे बैटिंग करने, उसके पहले आए थे वो लास्ट बॉल स्पिनर की एक खेली थी उन्होंने, और अब यहाँ पे इनको लगा दिया, तो अब आसिफ अली के लिए ये होगा कि यार इनको मैं लूट लेता हूँ, वरना आसिफ अली सबको पता है स्पिनर के अगेंस्ट कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत फंस जाते हैं।
ग्लेन फिलिप्स।
तो वहां पे आपने ग्लेन फिलिप्स को लगा के थोड़ा चीज़ें ईजी कर दी थी, और उसके बाद आपने हाथ सेट करने का मौका दिया, लेकिन फिर भी पाकिस्तान वो आप एक अच्छा टोटल नहीं कर पाए। तो
पर पाकिस्तान के लिए वही है कि बाबर rizwan को आउट करिए, टीम फिर मैच नहीं जीत सकती, ना ही ये रन बना पाएगी, अभी तक तो यही लग रहा है।
बट बड़ा अजीब सी बात है।
आप देखिए इंग्लैंड के साथ सात मुकाबले हुए, अगर हो सकता था ऐसा करते हैं, शान मसूद चलिए एक दो उनकी पारी अच्छी आ गई,
नहीं, शान मसूद तो I think आप डिजर्व नहीं करते कि आपका
चलिए अगर मान लो बाबर rizwan वहां नहीं चलते, फिर कोई निकाल के मतलब वहां मैच जीता था।
नहीं, I think इनको फखर की जरूरत पड़ेगी, चाहे कुछ भी समझे, जो समझे जैसा नहीं समझे, क्योंकि आपको शान मसूद ने जिस हिसाब से, चलो हैदर अली तो एक नया लड़का है, आप फिर भी उनसे बात करोगे, शान मसूद खेला हुआ खिलाड़ी है, वो लंबे टाइम से टेस्ट क्रिकेट भी आपके खेलते हैं, वो सारी चीज़ें। दूसरी बात, वो जो अपना नेशनल टी ट्वेंटी जो कप होता है उनका, उसमें भी रन बना के आते हैं। यहाँ आके आपका अचानक रंग उड़ जाना, क्योंकि हैदर अली को आप ये बोल सकते हैं ना कि इन्हीं के सेटअप में था, यही यहाँ घूम रहा था, वो तो खेल भी नहीं रहा था, बट ये तो खेल के आ रहे थे ना, और जो खेल के आ रहा होता है उससे आपकी एक्सपेक्टेशन ज्यादा होती है।
हम्म अच्छा, क्रिक क्लब कह रहे हैं धीरज को इंडियन प्लेयर ऐसा खेलें तो बेकार, यंगस्टर को लाओ एंड दूसरी टीम्स के लिए ओके, हर्षल को बैक कर करके इंडियन टीम में लाए हैं।
यार हर्षल तो अच्छा कर रहे थे जब उन,
उनको जवाब तो देने दें यार, आप वो कह रहे हैं कि बाकी टीमों के प्लेयर ओके बोल रहे हैं, इंडियन टीम में कह रहे हैं सबको बदल दो अगर नहीं आती परफॉर्मेंस।
यार देखो, जैसे I think उसका एक रीजन बताता हूँ जो I think Michael Clarke ने कहा, उसका सीधी सी बात है, माइकल क्लार्क बोले कि यार वो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, वो कैमरन ग्रीन को क्यों खिला रहे हैं, ये माइकल क्लार्क का नजरिया है।
हाँ केन Williamson की बात कर,
शायद हम यहाँ बैठ के बोले नहीं अच्छा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, क्योंकि हमें उतना ज्यादा ऑस्ट्रेलिया से मतलब हमें वो जो देखना होता वो नहीं है।
इंडिया से इमोशंस
बट जैसे पिछले मैच में हमने कहा कि भाई फिंच आने चाहिए थे ना ओपन, जब पिछले मैच का बोला, ठीक है, देखो तब तक क्या है मार्कस स्टोइनिस की फिटनेस को लेकर आप श्योर नहीं थे, इसलिए बोला कि भाई ठीक है अगर जरूरत पड़ती है तो स्टोइनिस अगर बाहर होते हैं तो आपका कैमरन ग्रीन रेडी रहेगा आपको कि भाई इंटरनेशनल क्रिकेट में भी बंदे ने दिखा दिया है।
पिछले मैच में आने चाहिए थे, लेकिन अभी तक
वहां पर पिछले मैच में इसलिए भले 200 थे, जैसे उस दिन भी यही बात करते भाई अगर मैच जीतना है तो शायद Cameron Green better option, but आपको वर्ल्ड कप देखना है तो एरन फिंच बेटर ऑप्शन। जो फिंच ने फिर पिछले मैच में बोला भी कि आने वाले दोनों मैचेस में मैंने ओपन करना है, तो वो उनका नजरिया उस तरीके से मतलब ठीक है, वो उन्होंने बोला कि भाई लगातार उससे क्यों कर रहे हो जब अगर आपकी वो नहीं है, बट जब तक स्टोइनिस को लेकर आप श्योर नहीं थे कि क्या है फिटनेस, क्योंकि वो एक सीरीज से भी पहले बाहर हुए, फिर वो मैच में भी नहीं थे, फिर यहाँ पर अब वो खेलें, अब तो आपको पता ही पता है, तो अब शायद एक डिफरेंट रहेगा।
हम्म।
बट मतलब यही देखो यार, मार्टिन गप्टिल जैसे हम बोल रहे हैं, डिसीजन मार्टिन गप्टिल पर भी लिया है ना उन्होंने, ठीक है वो लगातार उतना कंसिस्टेंट नहीं रहते, ये है वो है।
लेकिन I think जब बात इंडिया की करो, या मैं एक बात बोलता हूँ, अभी जो हमने इंडिया में जो मैचेस खेले वो पाटा ट्रैकों पे खेले, जहाँ पे मुश्किल ट्रैक है।
हम्म
I think मैंने भी अपने क्रिकेटर्स को बैक किया, मेरे को आज भी याद है मैंने के राहुल की उस इनिंग को बैक किया था, दुनिया उस दिन बैच करी थी, सबका अलग नजरिया होता है। बट जब मुश्किल ट्रैक्स होती है, इवन जो लास्ट में था जब हमारे ईशान किशन और श्रेयस अय्यर खेले थे, नो डाउट बीस ओवर के बाद ड्यू गिरना भी स्टार्ट हो गया था, बट वो 10 से 20 ओवर की वजह से भी उन्होंने बड़ा अच्छा खेला। तो जहां आपके क्रिकेटर अच्छा खेलते वहां आप बैक करोगे, जहां नहीं खेलते वहां नहीं करोगे। और दूसरी बात रही हर्षल पटेल की, जो भाई आपने लिखी, तो यार देखो आज के डेट में हर्षल पटेल कंसिस्टेंट है, रन लुटा रहा है, बात बिल्कुल सही है, पर मैं वही दूसरी बात देखता हूँ आज के डेट में सिराज भी कंसिस्टेंट है फॉर एग्जाम्पल। अब मैं अगर सिराज का कई बार सोचता हूँ कि जिक्र करूं तो लोग बोलेंगे आरसीबी लॉबी, अरे नहीं नहीं ये लोगों का नहीं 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 क्यों गलत सोच है, क्यों गलत
नहीं ऐसा क्यों सोचते हैं आप, गलत सोच रहे हैं आप, क्यों
नहीं ये तो गलत ही
नहीं नहीं अगर मैं बोलूं कि आज की डेट में सिराज शमी से बेटर है और वो डिजर्व करते हैं वहां खेलना, तो बोलेंगे फिर, इसलिए मैं बोलता कि छोड़ दो।
नहीं वो गलत, वो उसके लिए तो हम भी बोल रहे हैं ना, उसके लिए ऐसा थोड़ी कि आप अकेले कोई बोल रहे हैं।
पर प्रॉब्लम ये है ना कि जो जनता हमारी है उनका कहने का मतलब है धीरज ने वो अपनी वो चला चला के लॉबी चला चला के उसको बोला वहां भेज दो,
देखो आरसीबी लॉबी, हम्म जैसे आपने आरसीबी की बात करी तो अनुज रावत की शुरुआत आज उतनी अच्छी नहीं हुई, वहां पर सैयद मुश्ताक भी क्योंकि दोस्तों चल रहा है तो भाई सारी क्रिकेट की बात हुई, सैयद मुश्ताक पर भी अपडेट्स आपको देंगे।
स्टार्ट हो गया।
बट क्या है कि मेरे ख्याल से पंद्रह तकरीबन मैचेस हैं, तो सब जो उसका एक राउंड अप टाइप करेंगे भाई कहां पर क्या हुआ, एक एक मैच पर थोड़ा सा डिस्कशन, किन प्लेयर्स ने क्या कुछ किया है।
हाँ।
यश धुल खेल रहे थे, यश धुल का रन बॉल टाइप सिचुएशन रही। आयुष की देखिए जो हम बात कर रहे थे कि काफी बारी ये भी चर्चा रहती है ना कि डोमेस्टिक को इंपॉर्टेंस नहीं देते, आईपीएल खिला देते, चलो आईपीएल की वजह से डोमेस्टिक में आ गए, अदरवाइज दिल्ली से इनको इग्नोरेंस ही मिल रही थी, तो आयुष भी खेल रहे हैं, उन्होंने भी खैर उतने ज्यादा रन अभी नहीं करें।
आयुष
बाकी भी मुकाबले हैं उन पर मैंने अभी नजर डाली नहीं, तो सब पर उन पर बात करनी है। इन्होंने बड़ी जबरदस्त, क्योंकि ये तो अभी हमारे साथ थे और इनसे थोड़ा हो नहीं पाता आउटडोर शूट, तो शुभेंदु के भाई दिवेंदु और धीरज के भाई नीरज <laughs> दोनों ने वेदर अपडेट करी थी अभी ऊपर से जब हम यहाँ पर जुड़े भी हुए थे, थोड़ा सा ये क्योंकि जुड़वा हैं और सेम टाइप के कपड़े भी पहनते, तो आप वो वीडियो भी जरूर देखें। और वेदर पर अभी है कि एज ऑफ now अभी क्लियर है, बट धूप थोड़ी देर के लिए आई थी।
कुछ कह नहीं सकते मनोज,
नहीं नहीं हम अंदर आ
हाँ नहीं
अभी
चुके हैं,
मैं कह रहा हूँ
हम अंदर बैठे हैं और बाहर क्या चल रहा है
हम बाहर
अभी इसका बता रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ एज ऑफ एज ऑफ now clear है।
महाले सर, बताया जाए वेदर कैसा है
नहीं नहीं बाहर
धूप थोड़ा सरप्राइज देने के लिए
दिल्ली का वेदर,
नहीं, क्योंकि आई और हम जैसे ही वहां से मतलब रिपोर्ट कर कर जैसे ही बाहर देखा कि
आई।
तो छीटा कशी होने लगी थोड़ा सा।
वहां बूंदाबांदी हल्की शुरू हो रही थी, तो इसलिए बिल्कुल भी अनुमान नहीं लगा सकते हम।
अच्छा, उधर मेरे ख्याल से जो है कि थाईलैंड लग रहा है कि विमेंस एशिया कप में ऊपर आ गई है, क्योंकि इनका मैच बारिश उधर भी हो गई है।
नहीं होगा ना, तो लेट हो गया था बांग्लादेश में,
हाँ, बांग्लादेश और यूएई वाला शायद वो मैच खत्म हो गया है, तो बांग्लादेश बाहर हो गया और थाईलैंड प्रोग्रेस कर गई है।
खत्म हो गया वो तो, मैच टॉस ही नहीं हुआ तो खत्म कैसे हो गया?
सेमीफाइनल में
हाँ, मतलब कि बारिश से हो गया, उन्होंने, हाँ, उन्होंने कर दिया कि भाई कि पॉइंट्स जो भी है कि शेयर वाली चीज।
Not result.
तो इनमें से जो जीता सेमीफाइनल पहुंचेगा ना सीधे वो,
थाईलैंड पहुंच गई ना, अब इधर टॉप चार में था, इधर सारी की सारी टीम्स एक साथ खेल रही थी। तो अभी अगर हम देखेंगे तो थाईलैंड के छह में से तीन जीते हैं और इधर बांग्लादेश के छह में से दो जीत थी। आज का उनके लिए जीतना जरूरी था और बांग्लादेश घर पर भी इनका एक तरीके से कह सकते हैं, हाँ, एशिया कप चैंपियन में भारत को इन्होंने हराया था।
और पिछली चैंपियन भी है एशिया कप। हम्म
और
थाईलैंड
नहीं नहीं बांग्लादेश,
नहीं नहीं बांग्लादेश। अरे ये भी देखिए,
कैसी बात कर रहे हैं यार।
नहीं बांग्लादेश
और जो दूसरी चीज है देखो थाईलैंड के लिए कल
मैंने बोला मैं इतना जरूर देखा कि वो बॉल जब करती है स्पिनर उनकी तो ऐसे लाती है और फिर डालती है, शायद इससे एंगल अच्छा बनता होगा।
चैंपियन
कल बड़ा उनके लिए दुखद रहा कि मतलब सैंतीस रन पर वो ऑल आउट हो गए, तो बट आज उनको एक अच्छी खबर मिली। और थाईलैंड जैसे कल भी मैं कह रहा था कि इनको देखकर ग्राउंड पर अच्छा लगता है, क्योंकि काफी बार आपको ये भी लगता है ना यार कि हम फाइनली वो स्टेज पर खेल रहे हैं और हम अच्छा भी कर रहे हैं।
नहीं यार वो डिवोटेड रहते हैं अपने लिए।
हाँ
I think जो उनके स्पिनर है दो मैंने देखा जो अपफ्रंट डालती है
हाँ, तो अच्छी खबर है, वो भाई कह रहे थे कि उन पर भी बात करें तो बिल्कुल यार ज़बरदस्त खबर है ये। और बाकी की टीम्स भी जैसे अब लाइनअप आ ही चुके हैं तो सेमीफाइनल वगैरह की उस पर भी बात करेंगे। और जैसे श्रीलंका का भी जो है वर्ल्ड कप का जो क्वालिफायर मुकाबला है धीरज भाई, उधर कुशल मेंडिस ने चौवन करे 54, पथुम निशंका 21, 188 फॉर 5 उन्होंने पोस्ट किया। मेरे ख्याल से ये मेलबर्न में खेल रहे थे मुकाबला, एमसीजी में खेल रहे हैं, तो 188 मेलबर्न में सही स्कोर है क्योंकि बड़ी उधर ग्राउंड भी थोड़ी बड़ी रहती है। धनंजय डिसिल्वा नंबर तीन पर आए थे वहां से, सत्रह रन उन्होंने बनाए। फिर गुना थिलाका सत्रह उन्होंने भी करे, भनुका राजपक्षा सत्रह इन्होंने करे, और हाँ तीनों ने सत्रह और तीनों ने खराब स्ट्राइक रेट पर।
सब सत्रह
धनंजय डिसिल्वा ने सोलह बॉलों पर सत्रह, गुना थिलाका ने अट्ठारह पर सत्रह, भनुका राजपक्षा ने सोलह पर सत्रह, दसुन शानका तेरह पर सोलह। वो तो भला वो धीरज भाई के आरसीबी के लॉबी नहीं यार टीम के, वनुंदी हसरंगा, वनिंदु हसरंगा के, जिन्होंने चौदह पर धीरज भाई सैंतीस करे,
लॉबी
यार, सम्मानजनक उन्होंने प्रदर्शन किया यार।
चौदह पर सैंतीस not out. आरसीबी के इस दिन पर आपकी इज्जत जो उन्होंने रखी है इस पर क्या कहेंगे?
नहीं नहीं आरसीबी नहीं है।
और हसरंगा को मतलब ठीक है आज
When you are playing for your country, you are devoted uh, devoted to your nation, then no lobby, then no franchisee cricket.
नहीं, but Hasaranga का मुझे देखो, मुझे उनकी वो पारी याद आती है शायद पिछले वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में अगेंस्ट आयरलैंड, शायद श्रीलंका के ऊपर तीन चार आउट हो गए थे, शायद आयरलैंड ही टीम थी, और हसरंगा आए, स्पिनर्स ऑपरेट कर रहे थे, हसरंगा ने उनको, हसरंगा को थोड़ा सा मतलब अब ये है कि ये आज की जो सिचुएशन थी वहां तो मारना ही था, बट हसरंगा थोड़ी जल्दबाजी ज्यादा करते हैं, अदरवाइज वो और बेटर मतलब विद the bat contribute कर सकते हैं श्रीलंका के लिए।
यार लेकिन देख वो जल्दबाजी उनको जैसे वही वाली बात है ना, वो घाटा भी देती है जो हमने I think upfront में मैंने देखा था अभी एशिया कप में
भाई जो उन मैचेस में हुआ
उसमें भी अच्छी पारी खेली थी
और देखो यही चीज है कि उन्होंने फाइनल में जब उनके साथ जो अपने क्या नाम है
राजपक्षे,
राजपक्षा।
राजपक्षे के साथ जो उन्होंने पार्टनरशिप लगा उसमें आते ही मारना स्टार्ट कर दिया।
वहां से मैच बन गया लगभग।
हम्म।
तो देखो मैं उस दिन भी यही बोला था मनोज, हम यही बैठे मतलब ये क्यों मार रहा है ऐसा यार, ये तो ऐसा मार रहा है कि अगली विकेट पे आ जाएगा। पर वो
नहीं तो उनके साथ दिक्कत क्या है कि अगर मैच अच्छे सिचुएशन में ऐसा रहे कि भाई अभी कम रन चाहिए तब भी वो विकेट ऐसे फेंक देते हैं।
अच्छा, दूसरी तरफ एक बड़ी अपडेट शुभेंदु भाई, आपको बड़ी अपडेट देता हूँ मैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, उधर से ग्यारह बंदों से इन्होंने जो है बॉल करवाई है। तो मतलब वही होता है ना वार्म अप में ये भी रहता है कि भाई बैटिंग अलग दस ग्यारह कर लेंगे, बॉलिंग ग्यारह। तो जिम्बाब्वे ने जो है ग्यारह गेंदबाज सारे के सारे उन्होंने बॉल करवा दी जितने थे उनके पास।
अच्छा रिकॉर्ड बना दिया होगा।
हाँ, मतलब कि वो इलेवन में भी नहीं हुए, क्योंकि ऑब्वियसली आपने चेंज करके आपने गेम टाइम की सोची होगी यार कि एक ओवर आप डाल लो, दो ओवर आप डाल लो, बट इससे बेटर ही रहता है कि आपके जो मैच वाले बॉलर्स आपके हैं उनसे आप करवाते स्पेल, क्योंकि अब वार्म अप में भी दो दो गेम शायद इनकी होंगी, फिर इनका भी मेन टूर्नामेंट स्टार्ट होना है। और जिम्बाब्वे क्योंकि खेलकर भी गई थी ऑस्ट्रेलिया वाले मुकाबले, तो थोड़ा बहुत कंडीशंस का आपको अंदाज़ा है ही, और आप प्रैक्टिस भी वहाँ पर कर रहे हो, तो वो चीज़ आप कर सकते थे। और जिम्बाब्वे की जिम्बाब्वे की हालांकि शुरुआत अच्छी हो गई शुभेंदु भाई, पहले ओवर में नौ रन उन्होंने बनाए, चकाब्वा आए और क्रेग इरवाइन उनके साथ आए हैं अभी यहाँ पर सलामी बल्लेबाज के रूप में। तो ये कुछ अपडेट वहाँ से भी थी। और अब थोड़ी देर में ऐसे हमने आपको बताया कि भाई साउथ अफ्रीका और इंडिया का जो सीरीज डिसाइडर है उस पर बात करेंगे। दविंदर सिंह कह रहे हैं sir to be very frank that Pak team will will give good fight to India because they have very good fast bowlers. वो कह रहे हैं कि अभी भी उनके फास्ट बॉलिंग जो है शुभेंदु भाई वो इंडिया के अगेंस्ट अच्छी फाइट देंगे और पाकिस्तान टीम को कह रहे हैं कि इंडिया के अगेंस्ट बेहतर परफॉर्म करेंगे।
देखिए वही डर तो वही है उनके तेज गेंदबाजों से ही, वो अच्छा करेंगे ही और पता नहीं क्या वो इंडिया के खिलाफ ही अच्छा करते हैं, बाकी टीमों के खिलाफ तो देखिए देख ही रहे हैं क्या 130 रन नहीं बना पा रहे हैं।
हम्म
मतलब वही चीज़ें कि हारिस रऊफ, नसीम शाह सारे मतलब फॉर्म में ही हैं। और सबसे अच्छी चीज़ है कि हारिस रऊफ जिस तरीके से उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ गेंदबाजी की, डर मुझे लग रहा है अब नसीम शाह से ज़्यादा उनसे रहेगा।
हम्म ये रहेगा ना यार, देखो उसमें सिचुएशन आपकी ये है कि आप चलो शाहीन नसीम का नया बॉल का स्पेल निकाल भी लो तो हारिस भी एक अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, एक अच्छे रिदम में वो नजर आ रहे हैं। और I think अगर वो बढ़िया परफॉर्म करते हैं तो इस वर्ल्ड कप के बाद अपने वो उनके स्ट्रेचर को भी आप देखेंगे वर्ल्ड क्रिकेट में डिफरेंटली देखा जाएगा। अभी भी बात हो रही है बट वर्ल्ड इवेंट ऐसी होती है ना, एक दुनिया देख रही होती है उस टाइम पर, और उनके पास वो सारी चीजें जो ऑस्ट्रेलियन विकेटों पर आपको एक वाव फैक्टर, आप बोलोगे यार क्या ही कर रहे हैं, बट वो परफॉर्म कैसा करते हैं जो साल भर एक तरीके से करते हुए आए, अगर वो कर जाते हैं वैसा तो उनके लिए तो भाई बहुत जबरदस्त रहेगा।
हाँ वही जैसे कि एशिया कप में आप देखिए नसीम शाह का वो पहला ओवर, वहीं से वो थोड़ा उनके बारे में ज़्यादा बातचीत शुरू हो गई कि इनसे डर लगना
हाँ। हम्म
यार कुछ नहीं है, थोड़ा हमने इंडिया वालों ने हवा ज़्यादा भी कर दिया है, क्योंकि जिस तरह हम उनके सामने खेले अभी तक, एक बार आप अच्छे से खेलोगे तो फिर कौन वहाब रियाज होता है, कौन जुनेद होता है, या कौन कौन होता है, हमने ये लाइव
हम्म
नहीं, पर यह है कि हारिस रऊफ गेंदबाजी तो अच्छी कर ही रहे हैं,
पहले भी देखा है कि वर्ल्ड कप में हमारे सामने क्या वो नहीं होते थे, वसीम अकरम वगैरह, वकार यूनिस होते होते थे ना पहले भी, बट I think अभी हमने थोड़ा बहुत ज्यादा वो टीम इंडिया ने इस तरह कर दिया है, बट
पर हम खेल उस तरीके नहीं तो हम उनसे डर, मतलब वही है ना कि जो थोड़ी सी बल्लेबाजी वो थोड़ा डर लगता है, मतलब होता है कि शायद आउट ना हो जाए।
वो साइकोलॉजिकली प्रॉब्लम है ना। अगर आप भाई सीधी सी बात करो, जैसे मुझसे अगर आप पूछो तो मैं थोड़ा कंडीशंस के हिसाब से मेरे को हारिस रऊफ का लगता है, क्योंकि वो बिग बैश भी खेला है, वो सारी चीजें वहां पे है। शाहीन शाह अफरीदी को भी इतना ज्यादा भी मैं नहीं दूंगा, क्योंकि जब इंजरी के बाद आप लौटोगे अगर खेल रहे हो तो आप जरूरी नहीं कि पहले मैच में आके सडन आप एकदम इनफॉर्म खिलाड़ी जो फाइफर ले जाए इस टाइप के नजर आओ, आप थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा। बट आपको ये करना होगा कि यार खत्म करो, आप फ्रंटियर खत्म कर दो, हौसले तोड़ दो, साइकोलॉजिकली आपका मैच आपके अंदर है। वो उसमें
अच्छा, मुंबई वाली जो गेम है, मुंबई की, हालांकि मुंबई खेल रही है मिजोरम को, तो वहाँ पे उनसे बहुत ज़्यादा तो एक्सपेक्ट नहीं करते। 98 फॉर 8 उन्होंने किया है, बट तनुष कोटियान इनकी हमने जो बात भी करी थी उन्होंने,
यार गोवा वाले स्क्वाड में है वो अर्जुन तेंदुलकर, अर्जुन है ना, सिद्धेश लाड तो शिफ्ट हो गए थे ना,
हाँ अर्जुन भी है वहाँ पर, मेरे ख्याल से सिद्धेश लाड भी शायद उधर ही गए हैं। हाँ शम्स मुलानी ने दो विकेटें लिए, तनुष कोटियान इनकी बात करी थी, इन्होंने इधर भी सही वो परफॉर्म कर रहे थे और एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं आगे। शिवम दुबे ने भी बॉल डाला है, एक विकेट उन्होंने लिया है। अमन हकीम खान उनकी थोड़े से महंगे साबित रहे वो।
यमन खान हुई के के आर वाले,
हाँ, और तुषार देश पांडे को एक विकेट मिली है, धवल कुलकर्णी की दो विकेटें आई हैं।
मोहसिन है इसमें नहीं खेल रहे वो, इंजरी चल रही है।
नहीं इधर भी नहीं, उनका इंजरी वाली जो चीज़ चल रही है। बाकी के कुछ मैचेस की जो अपडेट है वो भी देख लेते हैं। और कुछ मैचेस मैसेज भाई लोग पूछ रहे थे, कुछ मैचेस भाई स्ट्रीम हो रहे हैं हॉटस्टार पर, कुछ कुछ मैचेस हैं जो स्ट्रीम हो रहे हैं तो वो आप देख सकते हो। और डोमेस्टिक को भी देखिए, बढ़िया फिर मज़ा आता है। इनफैक्ट देखो, जैसे काफ़ी बार मैंने कहा कि सिर्फ नंबर्स के बेसिस पर भी वो एक उस तरीके से बात समझ में नहीं आती, वो कंडीशंस क्या थी, बॉलिंग अटैक क्या था, बैटिंग करी कैसी गई, रन कैसे बनाए गए, तो वो भी सारी की सारी चीज़ें मैटर करती हैं। जैसे हम लगातार बात करेंगे केन विलियमसन भी थोड़ा सा उनके रन्स भी आ रहे हैं, छोटी चीज़ें में भी रन्स आ रहे हैं, बट वो उनको थोड़ा सा बेटर करेंगे तो उनके लिए अच्छा रहेगा। और उसके साथ ही साथ अब अभी इजाज़त लेते हैं क्योंकि आपके साथ जुड़ेंगे और दिल्ली में जो है सीरीज डिसाइडर है, वेदर अपडेट इन लोगों ने करी हुई है चाय की चुस्कियां लेते हुए, तो वो ज़रूर आप देखें। ऑस्ट्रेलिया से लगातार फीड जो आ रही है वो भी देखें। एक जो कल का पर्थ वाला व्लॉग है वो भी थोड़ी देर में आपको एडिट करके मिल जाएगा, तो उस पर भी आप अपना जो है ज़रूर बताएं कि कैसा आपको लग रहा है। और बाकी कुछ आपके कुछ डिमांड हो, कुछ आइडियाज़ हो, हम तक पहुंचाएं, उन पर भी जो है काम करेंगे। और फेसबुक पर जितने लोग देख रहे हैं फेसबुक पर भी लाइक कर दें।
एक एक सवाल आया, पंकज भावनानी जी पूछ रहे लास्ट में, what about Daryl Mitchell injury, is he fit और नॉट? तो अभी तो
यार I think कल उनके कोच ने कोई स्टेटमेंट दी थी, कल मैं सुन नहीं पाया उनकी पूरी बात, बट वो उन्होंने अभी उनको स्क्वाड में इसीलिए रखा था कि वो ये मानकर चल रहे थे कि टाइम तो है, जब वर्ल्ड कप जस्ट स्टार्ट होगा शायद तब उनका हाथ जो है उधर से कास्ट में क्योंकि रखा गया है फ्रैक्चर के बाद, तब वो उधर से रिकवरी और फिर बैट वैट ग्रिप कैसे कर रहे हैं, बैट फ्लो कैसे चल रहा है, सारी चीज़ें देखेंगे। बट अभी के लिए एज ऑफ now जो जितना मुझे लग रहा है कि they are sticking with him और फिर वो देखते हैं। बट उनके लिए अच्छी चीज़ ये हुई है कि जैसे चैपमैन खेले उस लॉट पर एक तरीके से बात करें तो चैपमैन ने जो है आपको अच्छे रन भी कर दिए थे उस दिन, और चैपमैन एक बॉलिंग ऑप्शन भी के तौर पर आप इस्तेमाल कर सकते हो। ब्रेसवेल को, हाँ वही, और ब्रेसवेल को भी जब से लेकर आए हैं सिस्टम के अंदर तो ब्रेसवेल ने भी लगातार
उनका इंटेंट बेहतर था, मतलब अगर देखें
मैचेस जिताए उनको यार, ऐसे ऐसे मैचेस जिता दिए मैचेस
परफॉर्मेंसेस दिए हैं। और ब्रेसवेल का मतलब वही है,
नीचे बहुत नहीं आते टी ट्वेंटी में, मतलब आप देखिए ओडीआई में तो वो लगातार फिनिश कर रहे थे, टी ट्वेंटी में बहुत
हाँ, बट ओडीआई में भी, ओडीआई में
तो नीचे तो थे,
नीचे हो जा रहे हो।
भी क्या हो जा रहा था कि
ओडीआई में तो नीचे थे।
नहीं हाँ
वहां पर वो ऊपर से आउट हो जा रहे थे तो उनको ज्यादा गेंदें वगैरह मिल जा
हाँ हाँ,
नहीं, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जितना बेहतर उन्होंने खेला,
रही थी। और यार I think देखो कभी कभी कितनी बड़ी इंटरेस्टिंग होते हैं।
एक में लास्ट ओवर में, लास्ट ओवर में दो
मेरे ख्याल से डग ब्रेसवेल के कुछ कजन या ब्रदर में ऐसे में आते हैं शायद, और एक मैच इनकी हुई थी जहां पर, हाँ डग ब्रेसवेल के, तो एक गेम इनकी ऐसी हुई थी, शायद हमने उसकी स्टोरी भी करी थी, तो उसमें इनको लास्ट में रन करने थे वो एज अ बाद में खेले थे और उन्होंने डग ब्रेसवेल के ओवर्स में वो रन वगैरह स्कोर करके कुछ किया था, तो भी बड़ा इंटरेस्टिंग, मतलब पहली बार मुझे थोड़ा वहाँ से इनका वो था कि भाई ये खेल रहे हैं और रन वन्स कर रहे हैं, बढ़िया कर रहे हैं, और फिर इधर से जो इनकी परफॉर्मेंसेज आ रही हैं तो गुड साइंस।
डग ब्रेसवेल।
भले ही मिचेल नहीं है, शायद हो सकता है कि शुरुआती एक दो मुकाबले में भी ना रहे, तो ये सब ऑप्शन है। बैटिंग देखो सही, अब ये डीप करते हैं, सेंटनर भी एक बुरा ऑप्शन नहीं है विद the bat, फिर आपके पास बाकी नाम है, तो थोड़ा सा इनको, और इनकी ताकत यही रही है यार, ये इकट्ठे होकर जो है आते हैं, एक उनकी स्ट्रेटेजीज जो रहती हैं प्लान्स के तहत खेलते हैं। मतलब एक ऐसी टीम, देखो प्लान सब बनाते हैं, बट एक शायद ये ऐसी टीम रही है जिसने जो प्लान्स बनाए हैं उनको एग्जीक्यूट करके दिखाया बड़े टूर्नामेंट्स के अंदर, और वही उनकी स्ट्रेंथ रही है।
यार ये कह रहे अर्चना भाबरा जी, I think जो उनकी मम्मी की आईडी से चलाते शायद वही है, वो बोल रहे मिचेल फिट है, यस्टरडे ऐसा डिक्लेयर किया गया।
हम्म। हाँ हाँ मैं वही करूँ, कल उनकी वो आई थी यार रिलीज और प्रेस कॉन्फ्रेंस, उनकी बाइट आई थी, मैं सुन नहीं पाया था क्योंकि थोड़ा सा अपना भी प्रैक्टिस मैच और ये सब लग रहा था। फिट तो यार उनके हाथ में जो फ्रैक्चर हुआ है उसके बाद वो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो फिट हो जाएंगे और अवेलेबल रहेंगे और गेम्स खेल लेंगे हमारे, वो वाली चीज़। और इनका एक भी चीज़ ये भी थी कि देखो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्लैरिटी बड़ी ज़्यादा थी। डेरिल मिचेल को उन्होंने बोला था गैरी स्टेड ने कि पिछले मैच, पिछली बारी जो है वर्ल्ड कप में ओपन किया था।
हो गया उन्होंने, अभी मैंने वही देखा, New Zealand head coach confirms that Daryl Mitchell will travel to Australia for T twenty World Cup.
हाँ वही कल उनकी हुई थी ये बातचीत, और उन्होंने ये भी कहा कि भाई मिचेल हम ये मानते हैं कि हमारी टीम के लिए one of the best finisher हैं वो, तो उनको वही बैक करें कि नीशम मिचेल नीचे से ये दोनों काम करके देंगे, फिलिप्स अच्छे हिटर हैं उनके पास।
Phillips आपके हैं।
तो थोड़ा सा उनसे ये भी पूछा गया कि पावर हिटिंग कि भाई ठीक है ज़्यादातर आप एसोसिएट करते हो, तो उन्होंने बोला था कि अरे इसीलिए फिन एलन का इंक्लूजन है, इसीलिए आपके पास बीच में ग्लेन फिलिप्स हैं और नीशम तो आपके पास है।
और सबको पता है कि, और मनोज सबसे बड़ी बात है कि सबको पता है कि जब वर्ल्ड कप्स आते हैं तो इनके जो जो ऑलराउंडर होते हैं, चाहे वो ग्रांट एलियट उठा लो, चाहे वो महाराज का क्या नाम था वो जो टेस्ट में महाराज जो थे, जैसे ग्रांट एलियट 2015 में, कॉलिन डी ग्रैंडहोम 2000 आप उसमें देख सकते हो,
उन्होंने सेंटर को भी ऐड करा था पर उसमें कौन से वो Colin de Grandhomme,
फ्रैंकलिन भी थे ना,
जेम्स फ्रैंकलिन, वो तो पहले की बात होगी।
जेम्स ने बहुत पहले, मतलब इनके जो ऑलराउंडर्स है वो कहीं ना कहीं, और डैरल मिचेल ने पिछले बार जो किया, तो ऑलराउंडर्स जो इनके होते हैं वो कहीं ना कहीं वर्ल्ड कप्स में कुछ अलग ही कर जाते हैं।
अभी भी अभी भी मतलब उम्मीदें तो निशम से ज़्यादा रहेंगी कि वो भी अच्छा कर जाए।
यार नीशम को पता एक बात होता मेरे को थोड़ा सा बुरा लगता है कई बार नीशम को, मतलब बॉलिंग से तो और मतलब हो कई बार लगता है कि यार और इवॉल्व करना चाहिए उनको, बैटिंग से ठीक है नो डाउट वो बहुत अच्छा करते हैं, पर मेरे को बॉलिंग से लगता है उनसे एक्सपेक्टेशन कि यार जिस हिसाब से वो टी ट्वेंटी क्रिकेट लगातार खेलते हैं, मतलब होता है कि कई बार यार कि आप जैसे हार्दिक पांड्या खेल रहे होते हैं, इंजरी होके आती खेलते हैं, बैट बॉल से एक अलग वो छाप छोड़ते हैं, नीशम से भी एक्सपेक्टेशन वही होती है।
मतलब उनको ये होना चाहिए था कि अभी उस कैटेगरी में आना चाहिए था जहाँ हार्दिक स्टोक्स आ रहे हैं,
हाँ
हम्म
मतलब लगते हैं उस तरीके के।
यार हार्दिक स्टोक्स, स्टोक्स तो अभी टी ट्वेंटी में चलो आप रखोगे ही नहीं बॉलिंग से अभी, ठीक है, अभी उनको देखना है, पर होल्डर की बात जैसे होती थी क्या जेसन होल्डर अगर टी ट्वेंटी में आप उठाओ with the bat with the ball, हाँ
मतलब होल्डर लगता था कि टी ट्वेंटी के लिए यार नहीं है, बट होल्डर ने भी अब तो नीशम के पास तो गेम है टी ट्वेंटी वाले, और कहीं ना कहीं मतलब ठीक है, जैसे उन्होंने सॉरी एक दिन ट्वीट भी किया था कि आईपीएल में मौके मिले तो तो मैं बताऊं भी भाई अपनी यूटिलिटी, तो ये एक वजह रही है कि थोड़ा सा जब वो रहे, देखो ऑन एंड ऑफ भी रहे, बीच में उनको बिल्कुल ही बाहर थे वो, जब उनकी रिटायरमेंट वगैरह की वो सोच रहे थे, फिर उसके बाद वापस आए, तो अभी ठीक कर रहे हैं, बट एक वो ठीक को क्रॉस करके जो ले आने, उनके पास वो मेंटेलिटी वो माइंडसेट सब कुछ है, परफॉर्मेंस नहीं आ रही उनका, मतलब वो सारी चीज़ें कि सीरियसनेस से भी लेते हैं सब कुछ है, बट परफॉर्मेंस अभी आ नहीं रही है उस तरीके की इस वर्ल्ड कप में।
हम्म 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 हम्म।
वही है देखो यार, वर्ल्ड कप
मतलब वो चीज चाहिए, मतलब जो मैं नीशम से एक्सपेक्ट करता हूं कि अगर सऊदी बॉल डाल रहे हैं, बोल्ट बॉल
यार वर्ल्ड कप जो होते हैं ना,
नहीं, न्यूजीलैंड की जो अभी टीम है, मतलब अभी जैसे कि हम एशिया कप में जो श्रीलंका देख रहे थे,
डाल रहे हैं, आप बॉल डाल रहे हो, मैं बोलता हूं कि
हाँ।
क्या उस तरीके से हम देख सकते हैं ना कि ये लग रही हो ऐसी, हो सकता है तो बेहतर कर जाए।
मैं ये बोलता हूं कि आप अगर आप एक ऑलराउंडर खेल रहे हो, जैसे सऊदी डाल देते हैं बॉल या बॉल डाल देते हैं, कई बार इनसे लगता है चलो वो तो एक प्रॉपर बॉलर है, पर जब आप बॉल डालो ना तो आपको भी लगना चाहिए कि यार ये बॉलर आया है, मुझे इसको भी थोड़ा सेफ खेलना है।
हम्म और जबकि इनके मतलब जहां पर पिच में थोड़े से लाइफ रहते वहां पर उनके पास वो एबिलिटी है सीम वीम कराने की और अच्छे टप्पे पर डालते तो बढ़िया बॉल निकलता भी है।
वो चीज नजर नहीं आती उनके खिलाफ।
फिर ये उनमें वो भी है चेंज ऑफ पेस वगैरह भी करते हैं, बट वो है कि वो एग्जीक्यूट करना है और इनसे काम दो ओवर वाला ही चाहिए न्यूजीलैंड को कि दो ओवर अच्छे दे तो बहुत अच्छा आपका स्पेल अच्छा चल रहा होगा तो हम तीन या चार करवाएंगे आपसे, तो वो चीज़ वो कर सकते हैं। इनफैक्ट जो उनकी मैं जैसे बताता भी हूँ कि स्कॉटलैंड वाली शायद गेम थी जिसमें वो अच्छा मार भी रहे थे पिछले वर्ल्ड कप में, तो नीशम ने उस दिन डेथ में आकर बॉल करी भी थी उनके लिए, तो वो सारी चीज़ें। और कभी कभी फिर आपकी ना यूटिलाइजेशन एक कप्तान किस तौर पर करता है वो भी बहुत ज़्यादा एक आपके उसमें रहता है। जैसे हम तिवतिया की बात कर रहे हैं, हम्म
अरे अभी लास्ट मैच उठा लो इंग्लैंड वाला, मतलब बेन स्टोक्स को बटलर लेके आया और वो उन्होंने गेम स्लो करने में बहुत बड़ी मतलब आपका होता है।
हाँ, अब वही है ना कि जैसे नीशम को अपने बॉलिंग में प्रॉब्लम है कि बैटिंग में तो जैसे आती है चांस, कभी अच्छा करते हैं कभी नहीं करते, बट बॉलिंग में उनको पूरे तरीके से यूज ही नहीं करा जाता है। उस दिन अब राजस्थान ने खिलाया तो as a front line seamer ऊपर नया बॉल डलवा रहे हो, तो वो भी एक तरीका नहीं है। तो वो उनकी यूजेज भी अगर होगी फ्रिक्वेंटली लगातार करते रहेंगे, जैसे हम राहुल तेवतिया के लिए कहते हैं कि अगर वो करते बॉल तो उनका चांस बन जाता आगे के लिए कुछ, क्योंकि आपको ऐसे ही बंदे चाहिए जो बैट बॉल दोनों से आपको करके दें और भरोसा दें, तो वो वाली चीज़ हुई है। अभी फिर यार इजाज़त लेते हैं, मेरे ख्याल से फिर से जैसे हम बात करें बारिश वारिश हो गई है तो उसकी भी अपडेट लेकर आएंगे आपके साथ और लगातार जुड़े रहेंगे। फेसबुक पर जो लोग जुड़े हैं लाइक करें, सोशल मीडिया पर यारी स्पोर्ट्स जो है ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक तीनों जगह अब आप फॉलो करें, वहाँ पर अपडेट्स लगातार ऑस्ट्रेलिया से मिल रही हैं आपको। और आज का भी एक वीडियो और स्पेशल वीडियो आपके लिए अभी तैयार करवा के जो है रेडी करते हैं। CINEMA BEAST को भी सब्सक्राइब करें। अभी आपसे इजाज़त ले लेते हैं। जय हिंद, जय
जय।
जय भारत।
भारत।